Hello everyone, I am Trupti. Welcome back to NPC. Yes, your channel NPC Neeva physics classes. बच्चा पार्टी क्लास-11th हम स्टार्ट कर चुके हैं। लास्ट लेक्चर में हमने ch-1 physical world पूरा कंप्लीट कर लिया है and from now we are going to start a new chapter, chapter second, units and measurement. Yes बच्चा, chapter second units and measurement start कर रहे हैं। इस chapter में हम यूनिट्स के बारे में स्टडी करेंगे, फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में स्टडी करेंगे, significant figure, errors and dimensional formula, ये सारी चीज़ें हम वन बाय वन सीखेंगे। ओके, आज हम सीखेंगे फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में, ठीक है। Yes, today's lecture is all about the physical quantities and types of physical quantities. So please stay tune with NPC, last तक इस वीडियो को देखिए। आई होप आपको सारी चीज़ें फिजिकल क्वांटिटी की सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ओके, सो फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है, तो सिंपली हमने लास्ट लेक्चर में एप्पल का एग्जाम्पल लिया था। अगर आप इसे ऑब्जर्व करें, एप्पल गिरा है पेड़ से नीचे, ठीक है, तो एप्पल के ऑब्जर्वेशन में क्या-क्या मैथमेटिकल क्वांटिटीज़ का यूज़ हुआ है, ठीक है, मीन्स उसके बीच में डिस्टेंस क्या होगी, ठीक है, टाइमिंग क्या होगा जब वो अर्थ पे गिरा होगा, उसकी वेलोसिटी क्या होगी, स्पीड क्या होगी, ये सारी क्वांटिटीज़ हमें उस फिनोमिना को पूरा कंप्लीट करने के लिए चाहिए होगी, ठीक है। हम डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिना के लिए different different physical quantities use करते हैं जो कि मेज़र की जाती है बाय इंस्ट्रूमेंट या फिर आप कैलकुलेटेड कर सकते हैं और किसी इक्विपमेंट, ठीक है। सो फिजिकल क्वांटिटीज़ की एक्चुअल डेफिनेशन क्या होगी, a physical quantity is any phenomenon that can be measured with an instrument और टू बी कैलकुलेटेड फॉर, ठीक है, कैलकुलेट भी की जा सकती है या फिर एक इंस्ट्रूमेंट के थ्रू आप उसे मेजर भी कर सकते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल लेंगे तो और भी क्लियर हो जाएगा। And physical quantities can be expressed as a value which is algebraic multiplication of a numerical value and a unit. Okay, physical quantity एक कॉम्बिनेशन होता है, एक मल्टीप्लिकेशन होता है नंबर एंड यूनिट का, ठीक है। फिजिकल क्वांटिटी में मैंने क्या बोला, एक, अ, फिनोमिना ले लें, ठीक है, सपोज हम मास ले लेते हैं, क्या लिया हमने, मास, फिजिकल क्वांटिटी, ये क्या है, फिजिकल क्वांटिटी। अ, सिंपल सा एग्जांपल ले, अगर आप फाइव के जी शुगर लेने शॉप पर गए, ठीक है, आपने कहा फाइव दे दीजिए या फिर केजी दे दीजिए, तो शॉपकीपर आपको जो एक्चुअल चीज़ चाहिए वो उससे समझ नहीं पा रहा है कि क्या चाहिए एक्चुअल में। तो फिजिकल क्वांटिटीज़ जो हैं वो कॉम्बिनेशन होता है न्यूमेरिकल वैल्यू का, means numbers and units. Okay, इसे ऐसे भी आप मेज़र कर सकते हैं। नंबर अगर आप सिंपली फाइव के जी लिया है आपने तो five is a numerical value number and K G is the unit. K G क्या है? यूनिट। अब हमारी ये जो फिजिकल क्वांटिटी है मास, मीन्स एक स्टैंडर्ड क्वांटिटी आपने अगर मास लिया है तो उसे केजी में डिफाइन करते हैं, आपने अगर टाइम लिया है तो उसे सेकंड में डिफाइन करते हैं, एंड आपने अगर लेंथ लिया है तो उसे मीटर में डिफाइन करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज़ या डिफरेंट डिफरेंट फिनोमिनास के डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं। अभी हमने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मास लिया है तो वो शॉपकीपर मेज़र करेगा मास जो इंस्ट्रूमेंट होगा उससे, न कि एक वॉच से जो कि टाइम बताती है सेकंड में, ठीक है। मीन्स एक फिक्स क्वांटिटी आपको मास मेज़र करना है तो मास के लिए उसके पास एक पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट होगा जो कि मेज़र करेगा वैल्यू को। आप अदर इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से मास को नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे टाइमिंग अगर वॉच बताती है तो आप वॉच से मास को एक्सप्रेस नहीं कर सकते, ठीक है। मास के लिए एक पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी चाहिए होगी, ठीक है। तो ये फिजिकल क्वांटिटी होती है combination of number and unit का, ठीक है। अब नंबर और यूनिट दोनों ही इम्पोर्टेंट है फिजिकल क्वांटिटीज को डिफाइन करने के लिए, ठीक है। अगर यहाँ पर आप सिर्फ केजी बोलेंगे तो भी आप शॉपकीपर को नहीं पता पाएंगे कि आपको एक्चुअल में चाहिए क्या, एंड ओनली फाइव बोलेंगे, this is a numerical value, तो फाइव आपको चाहिए क्या, ठीक है। तो physical quantity is the combination और multiplication of number and units. Now unit क्या होता है? अब एक न्यू टर्म इंट्रोड्यूस हुआ यूनिट। यूनिट क्या होता है? तो basically unit is a comparison. Unit क्या होता है? एक कंपैरिजन, ठीक है। कैसे? देखिए, जैसे आपने शॉपकीपर को बोला है फाइव के जी शुगर, ठीक है, फाइव के जी शुगर आपको चाहिए, तो उसने एक बेस वैल्यू बना ली वन के जी। उसने क्या बना लिया? एक बेस वैल्यू वन के जी। अगर आप वन में मतलब वन के जी में फाइव टाइम्स मोर शुगर लेंगे तो वो फाइव के जी हो जाएगा, ठीक है। मतलब पाँच गुना ज़्यादा शुगर देनी है उसे, ये उससे पता है, ओके। एंड ओके, एंड अगर हाफ के जी शुगर चाहिए तो वो वन का हाफ कर देगा। मीन्स एक पर्टिकुलर एक बेस एक फंडामेंटल क्वांटिटी से अदर क्वांटिटी का कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है, अदर यूनिट्स का या अदर वैल्यूज का कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है। मीन्स वन के जी से आप फाइव के जी का क्या कर रहे हैं कंपेयर, कि वन के जी से फाइव कितने गुना ज़्यादा है, तो फाइव, ठीक है, फाइव गुना ज़्यादा है। तो आपको केजी अगर, अ, शुगर अगर फाइव के जी चाहिए तो वन के जी अगर उसके पास बेस है तो वो वन में फाइव टाइम्स ऐड कर देगा एंड फाइव के जी आपको शुगर दे देगा, ठीक है। तो यूनिट बेसिकली क्या होता है, इट इज़ अ कंपेरिजन, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज़ की डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स होती हैं, जैसे मास की यूनिट केजी होती है एंड टाइम की यूनिट सेकेंड होती है, लेंथ की यूनिट मीटर होती है, ठीक है। बट ये है एसआई सिस्टम में। अभी सिस्टम्स की भी बात करते हैं, ये क्या है हमारे एसआई सिस्टम में। एक्चुअली, अ, साइंटिस्ट जो हैं वो अलग-अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने अपने हिसाब से फिजिकल क्वांटिटीज़ के सिस्टम्स बना लिया। कैसे कि फर्स्ट उन्होंने सी जी एस सिस्टम रखा। क्या रखा? सी जी एस। सी जी एस का मतलब क्या है? C for centimetre, okay, centimetre means length को उन्होंने मेजर किया सेंटीमीटर में। ये किसके लिए? लेंथ के लिए। Okay, G for gram, gram में उन्होंने मास को डिफाइन किया and S for second, okay, second for time. तो C G S system centimetre, gram and second को डिफाइन किया। Okay, now next is F P S. F means foot, yes it is a length, ठीक है, लेंथ को डिफाइन कर रहा है। पी फॉर पाउंड, पाउंड किस डिफाइन कर रहा है? मास को। And S for second, second किसे डिफाइन कर रहा है? टाइम को, ठीक है। टाइम के लिए तो सभी सिस्टम्स में सेम यूनिट होगी सेकेंड, ठीक है। फिर आया finally M K S system, M K S system, ठीक है। इसे एसआई यूनिट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एसआई सिस्टम या एसआई यूनिट भी कहते हैं। M for metre, K for kilogram, KG short में, एंड एस फॉर सेकेंड, ठीक है। सो लेंथ mass and time के लिए ये क्वांटिटीज फिक्स कर दी गई हैं और ये इंटरनेशनल लेवल पर वैलिड हैं। हम देखते हैं types of unit. Unit physical quantities are of three types: fundamental quantities, derived quantities and supplementary quantities. Okay, one by one हम इसे डिटेल में समझते हैं। फर्स्ट फंडामेंटल क्वांटिटीज़ या फिर फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी भी कहें तो ज़्यादा बेटर होगा। ओके, फंडामेंटल का मीनिंग क्या होता है, एक्चुअल मीनिंग क्या होता है फंडामेंटल का? इसे बेस यूनिट भी कहते हैं, बेस फिजिकल यूनिट भी कह सकते हैं। तो इसका मीनिंग क्या होगा? एक्चुअली uh, अगर आपको इंग्लिश में कोई सेंटेंस लिखने को दें तो आपको ए टू जेड आना चाहिए। 26 लेटर्स ऑफ अल्फ़ाबेट आपको लर्न होने चाहिए, तभी आप कोई सेंटेंस, कोई मीनिंग बना सकते हैं, ठीक है, स्पेलिंग बना सकते हैं। तो ये जो 26 लेटर्स हैं दे आर फंडामेंटल लेटर्स। ये क्या है? फंडामेंटल लेटर्स हैं जिनके बेसिस पर आप कोई भी स्पेलिंग, कोई भी सेंटेंस लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको नंबर लिखने के दे तो आपको ज़ीरो टू नाइन ये नंबर, टेन नंबर्स आपको लर्न होने चाहिए। अगर ये बेस्ट नंबर्स आपको लर्न हैं तो आप दुनिया की कोई भी क्वांटिटीज़ को लिख सकते हैं, कोई भी नंबर आपको दे दे आप इजीली उससे लिख सकते हैं, ठीक है। So these are the basic quantities. Okay, clear है? So fundamental quantities are those physical quantities that can not be express in terms of other quantities. Okay, किसी दूसरी क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करती है। ओके, और we can say it is independent of its own. ठीक है, ये इंडिपेंडेंट है, ये अपने खुद पर ही डिपेंड करती है। So basically they are seven fundamental physical quantities. Okay, seven fundamental physical quantities हैं। First is mass. Okay, first है मास। इसका यूनिट क्या होगा? सो यूनिट होता है किलोग्राम। ठीक है, क्या होता है? किलोग्राम। ये जो यूनिट्स हैं ये एसआई सिस्टम में लिखे हुए हैं। ओके, इसका सिंबल क्या होगा? So small K G. Then length, length का यूनिट होगा मीटर। ओके, सिंबल होगा इसका small M. Then time, time का यूनिट होता है second and symbol is small S. Then temperature, temperature का ऐसा यूनिट, यूनिट तो बहुत सारे होते हैं बट हम ऐसा यूनिट की बात कर रहे हैं, ठीक है। टेम्परेचर, टेम्परेचर का यूनिट होता है केल्विन एंड इसे डिनोट करते हैं कैपिटल के से। एंड देन Electric current, electric current की यूनिट होती है एम्पियर। इलेक्ट्रिक करंट यूनिट होती है एम्पियर और इसका सिंबल होता है कैपिटल ए, ठीक है। देन ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है, ये आप पढ़ेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका यूनिट होता है कैंडेला, ओके, एंड सिंबल होता है small C small D. And at last amount of substance, amount of substance, okay, Avogadro number और ये सब आप आने वाले लेक्चर्स में स्टडी करेंगे। ओके, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का यूनिट होता है मोल, ओके, एंड इसका सिंबल है M O L. So these are the seven fundamental quantities which are independent to each other, ठीक है, ये सभी किसी भी अदर क्वांटिटी पर डिपेंड नहीं करती है। अब next second derived quantities. Derived quantities या derived physical quantities are those quantities that can be expressed as a combination of seven fundamental quantities. Okay, means derived quantities fundamental quantities पर डिपेंड करती हैं, ठीक है, किस, किन पर डिपेंड करती है? फंडामेंटल और वी कैन से बेस क्वांटिटी पर डिपेंड करती है, और उन क्वांटिटीज को क्या बोलते हैं आप? Derived quantities. फॉर एग्जाम्पल आप ले लें एरिया, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए आप एरिया ले लें, तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? Length multiplication breadth. Okay, breadth को एक्चुअली में तो लेंथ ही लिखते हैं आप, तो लेंथ मल्टीप्लाई लेंथ है ये, ठीक है, इसे क्या लिख सकते हैं हम? लेंथ मल्टीप्लाई लेंथ, और लेंथ का यूनिट क्या होता है? मीटर, ठीक है, सिंबल हम डायरेक्टली लिख देते हैं, लेंथ का मीटर एंड अदर लेंथ का मीटर, सो मीटर स्क्वायर। मीन्स ये जो एरिया है ये डिराइव्ड क्वांटिटीज है, but with the help of fundamental quantities we can measure the symbol और unit of this derived quantities. Okay, second volume ले लें। सो वॉल्यूम में क्या होता है? हाइट एड हो जाता है, ठीक है, length multiply breadth multiply height. Okay, so तीनों के लिए लेंथ ही होगा, सो यहाँ मीटर क्यूब हो जाएगा। ओके, एंड वेलोसिटी के लिए ले लें तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है? Displacement upon time. Okay, displacement upon time. Speed का फॉर्मूला होता है distance upon time. Okay, displacement और डिस्टेंस में भी डिफरेंस है, ये हम, अ, चैप्टर नंबर थ्री में स्टडी करेंगे। ओके, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट एक्चुअली होता है लेंथ, तो लेंथ के लिए क्या है? मीटर, ठीक है, लेंथ के लिए सिंबल एम एंड टाइम के लिए एस। सो वेलोसिटी के लिए क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इसका सिंबल क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकेंड। यूनिट क्या हो जाएगी? मीटर पर second. Now acceleration, so acceleration के लिए इसका फॉर्मूला क्या है? Velocity upon time, velocity upon time. Velocity का यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड एंड टाइम का second. So metre पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, मीटर पर second square. Okay, now force, force क्या होगा? Force F is equals to M A, mass into acceleration, ठीक है, मास इनटू एक्सेलरेशन। मास के लिए किलोग्राम केजी एंड एक्सेलरेशन के लिए metre per second square, so KG metre per second square. तो इस तरह से काफ़ी सारी क्वांटिटीज हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज, जिन्हें हम फंडामेंटल क्वांटिटीज के हेल्प से यूनिट को मेजर कर सकते हैं, ठीक है। Now supplementary quantities, supplementary physical quantities, okay, इसमें generally plane angle and solid angle. Supplementary quantities में आप एंगल की बात करते हैं। प्लेन एंगल का मतलब क्या है? Two D means two lines के थ्रू भी आपका एंगल डिराइव हो सकता है, डिफाइन हो सकता है, एंड टू प्लेन्स के थ्रू भी एंगल डिफाइन हो सकता है, ठीक है। टू लाइंस ले लिया आपने, जैसे ये इस तरह से ये टू लाइंस ले लिया और उनके बीच में जो एंगल क्रिएट होता है इसको क्या बोलते हैं आप? प्लेन एंगल। क्लियर है? अब इस एंगल का ये जैसे आपका अगर एंगल जो पूरा स्फेरिकल लें या होलो स्फीयर लें तो इसे आपने कट कर दिया, ठीक है, इसे आपने कट कर दिया, तो ये जो स्मॉल एंगल है ये हम डी थीटा कंसिडर कर लेते हैं, ओके। और ये क्या होता था? ये होता है आर्क, ठीक है, ये एक्चुअली तो डिस्टेंस ही है बट इसे क्या बोलते हैं? आर्क। तो यहाँ एंगल है और अगर आप रेडियस आर कंसिडर कर लें, रेडियस है एंड एंगल है एंड आर्क है, तो इन तीनों के बीच में रिलेशन क्या होगा? ओके, प्लेन एंगल को हम थीटा से डिनोट करते हैं। सो प्लेन एंगल यहाँ पर डी थीटा होगा क्योंकि स्मॉल एंगल के लिए हम डी थीटा कंसिडर कर रहे हैं। So plane angle d theta is equals to angle, इसका डेफिनेशन क्या है? Angle is equals to arc upon radius, ठीक है। So arc this is D S, ठीक है, ये distance and radius is R. So इस फॉर्मूले के थ्रू आप प्लेन एंगल को डिफाइन कर सकते हैं। इसका यूनिट क्या होगा? प्लेन एंगल का यूनिट क्या होगा? तो इसे रेडियन में डिफाइन करते हैं, ठीक है। एंड सिंबल, सो सिंबल इससे आर ए डी, ठीक है, आर ए डी सिंबल हम यूज करेंगे रेडियन के लिए। ओके, बेसिकली अगर आप पूरा सर्कल देखें तो वो 360 डिग्री होगा। ओके, एंगल की जो यूनिट होती है वो डिग्री भी होगी एंड रेडियन भी होगा। रेडियन हम किसमें मेजर कर रहे हैं? एसआई यूनिट में। अभी हम सारी यूनिट्स जो भी आप यूनिट कंसिडर करेंगे वो एसआई यूनिट में। यहाँ एंगल के लिए भी रेडियन यूज करेंगे, डिग्री नहीं, ठीक है। अगर आप पूरा सर्कल देखें तो वो डिग्री के हिसाब से 360 डिग्री होगा, ठीक है। क्या होगा? 360 डिग्री। तो रेडियन और डिग्री में जो रिलेशन है 360 डिग्री इज इक्वल्स टू होता है 2 pi radian. Okay, and, uh, 180 degree is equals to क्या होगा? पाई रेडियन। ओके, हाफ कर दिया हमने और इसका अगेन हाफ करें तो 90 degree is equals to pi by 2 radian. तो ये डिग्री एंड रेडियन में रिलेशन हो गया आपका, क्लियर है। Now solid angle, solid angle क्या होता है? प्लेन एंगल टू डी में होता है। Okay, and solid angle basically three D version है। जैसे आपने ये पेपर ले लिया, अब पेपर को आप इस तरह से रोल अप कर लिया, ठीक है, आपने ये कोन बना लिया, ये क्या है? थ्री डी। तो ये जो एंगल है, अंदर का जो एंगल आपको दिख रहा है, जो कि पूरे सरफेस से एंगल क्रिएट हो रहा है, इसको बोलते हैं सॉलिड एंगल। ओके, इसे बोलते हैं सॉलिड एंगल। आप एक कोन को मेजर कर लें तो उसका जो ये नीचे वाला पार्ट है, ये इस पॉइंट से जो एंगल क्रिएट करेगा that is solid angle. Solid angle को हम ओमेगा से यूज करते हैं या ओमेगा से डिफाइन करते हैं, ठीक है। एंड सॉलिड एंगल के लिए आप क्या सरफेस यूज कर रहे हैं, मतलब थ्री डी सरफेस यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर, यहाँ पर आर्क के बजाय ये सरफेस होगा। ओके, सरफेस के लिए हम एरिया कंसिडर कर रहे हैं, करते हैं। ओके, जनरली हम एरिया कंसिडर कर लेते हैं। सो सॉलिड एंगल ये स्मॉल एंगल के लिए, स्मॉल सॉलिड एंगल के लिए D omega is equals to D A upon R square, radius का स्क्वायर। ओके, क्यों? क्योंकि हम एरिया ले रहे हैं, यहाँ पर एरिया कंसिडर हो रहा है, सरफेस ले रहे हैं, यहाँ सिर्फ डिस्टेंस ले रहे थे, ठीक है, लेंथ ले रहे थे, ओनली डिस्टेंस ले रहे थे, बट यहाँ क्या ले रहे हैं आप? एरिया। तो एरिया के बेसिस पर आपको रेडियस लिखना पड़ेगा एंड यहाँ का जो एरिया है डी ए वो लिया। Okay, so this is stay, this is solid angle. Okay, इसका यूनिट क्या होगा?
इसका यूनिट क्या होगा? सो इसका यूनिट होता है स्टीरेडियन, ठीक है, स्टीरेडियन इसका यूनिट होगा। And symbol, so symbol S R, ठीक है, सिंबल क्या होगा इसका? S R. ये हुआ सॉलिड एंगल के बारे में। तो हमने आज क्या-क्या स्टडी किया? हमने फिजिकल क्वांटिटीज स्टडी किया, फिर हमने यूनिट के बारे में। फिजिकल क्वांटिटी एक्चुअली एक मेजरमेंट है किसी भी क्वांटिटी का, किसी भी फिनोमिना का, जो कि इंस्ट्रूमेंट के थ्रू या फिर अदर कैलकुलेशन के थ्रू आपको मिलता है, ठीक है। उसके बाद हमने क्वांटिटीज पढ़ी, M K S system, C G S system, ये सिस्टम्स पढ़े, and then quantities, physical quantities के टाइप पढ़े, ठीक है, fundamental, derived and supplementary. I hope आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा।